स्वागत है आपका Deepak Agritutorial में। जैसे कि मैंने बताया था कि हम Agriculture ENGINEERING से रिलेटेड वीडियो हम लाते रहेंगे, तो उसी वीडियो सीरीज में मेरा अगला वीडियो है जो कि है BIHAR ANIMAL SCIENCES UNIVERSITY के बारे में। यह एक एग्रीकल्चर से रिलेटेड कॉलेज है जो कि बिहार में है, जो कि बिहार स्टेट AgricultureUniversity के अंदर आता है। अब इसके बारे में हम पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से COURSES कराए जाते हैं। इसमें बैचलर के 3 COURSES अवेलेबल हैं, मास्टर्स के 15 COURSES और डॉक्टरल that is PhD के 3 COURSES अवेलेबल हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि बैचलर में कौन-कौन से COURSES इसमें हैं। बैचलर के इसमें 3 COURSES हैं, जैसे कि हम देख सकते हैं B V S C and A H in animalhusbandry जो कि 5 ईयर ड्यूरेशन का COURSES है, B S, B F S C in fishery sciences जो कि 4 ईयर का COURSES है, और बीटेक इन DAIRY TECHNOLOGY जो कि 4 ईयर का COURSES है। और यहाँ पे कॉलेज का नाम भी दिया हुआ है कि कौन से कॉलेज में कराई जाती है ये इस यूनिवर्सिटी के अंदर, Sanjay Gandhi institute of dairy technology Patna. Similarly यहाँ पे, अ, fishery sciences का भी दिया हुआ है, कॉलेज ऑफ fishery Kishanganj. और यहाँ पे BIHAR VETERINARY COLLEGE Patna जो कि ये animalhusbandary वहाँ पे होगी। तो यहाँ पे अब हम देखेंगे मास्टर COURSES के बारे में। टोटल यहाँ पे मास्टर्स कोर्स 15 अवेलेबल है। यहाँ पे हम देख सकते हैं वेटनरी पैरासिटोलॉजी में है मास्टर्स COURSES अवेलेबल जो कि 2 ईयर का COURSES है। सारे के सारे मास्टर्स कोर्स 2 ईयर्स के हैं। यहाँ पे वेटनरी फिजियोलॉजी में है, वेटनरी बायोकेमिस्ट्री में है। सिमिलरली हम यहाँ पे नीचे देख सकते हैं बहुत सारे COURSES अवेलेबल है मास्टर्स में, जो कि टोटल इन नंबर कितने हैं, 15 है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं livestock products technology, veterinary gynaecology and obstetrics and obstetrics, veterinary pathology, livestock product management. Similarly यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं। अब हम लोग doctoral programme that is PhD programme के बारे में देखेंगे। पीएचडी के टोटल 3 COURSES हैं इसमें। पीएचडी इन एनिमल न्यूट्रिशन जो कि 3 ईयर का कोर्स है, पीएचडी इन वेटनरी माइक्रोबायोलॉजी जो कि ये भी 3 ईयर का कोर्स है, और PhD in veterinary public health. तो हम लोग और आगे, आगे बढ़ेंगे इसमें। तो यहाँ पे हमने देखा कि इस कॉलेज में बैचलर के COURSES, मास्टर्स के COURSES और डॉक्टर के COURSES, डॉक्टरल के COURSES और कितने COURSES अवेलेबल हैं। अब हम लोग देखेंगे इसमें student strength. BIHAR VETERINARY COLLEGE Patna, इसमें बैचलर के COURSES में सीट जो है 60 है। इसी कॉलेज में that is BIHAR VETERINARY COLLEGE में ही डॉक्टरल that is PhD के सीट 10 है। BIHAR VETERINARY COLLEGE Patna that is इसी कॉलेज के अंदर मास्टर्स that is MTech या एमएससी से रिलेटेड प्रोग्राम के 50 सीट्स हैं। Similarly Sanjay Gandhi, Sanjay Gandhi institute of dairy technology Patna, इसमें बैचलर के 30 सीट्स हैं। और कॉलेज ऑफ fisheries किशनगंज, इसमें बैचलर के 42 सीट्स हैं। तो हम लोग देखें कि हमें इस, इस यूनिवर्सिटी में तीन कॉलेजेज हैं टोटल। एक है BIHAR VETERINARY COLLEGE Patna, एक है Sanjay Gandhi institute of dairy technology Patna और एक है कॉलेज ऑफ fishery किशनगंज में है। तो इस यूनिवर्सिटी के अंदर ये तीन कॉलेजेज हैं और इसमें कितने सीट्स हैं बैचलर, डॉक्टरल और मास्टर्स के हमने देखा और कौन-कौन से COURSES अवेलेबल है हमने देखा। अब चलिए आगे हम देखते हैं इसमें स्टूडेंट का स्ट्रेंथ कितना है। सॉरी सॉरी हमने तो यहीं बता दिया था सिर्फ। अब फैकल्टी स्ट्रेंथ हम लोग देखेंगे। BIHAR VETERINARY COLLEGE Patna में टोटल प्रोफेसर्स की संख्या कितनी है, 27, एसोसिएट प्रोफेसर 39 है और असिस्टेंट प्रोफेसर 74 है। Similarly Sanjay Gandhi institute of dairy technology में प्रोफेसर की संख्या 3 है, एसोसिएट प्रोफेसर की संख्या 21 है और असिस्टेंट प्रोफेसर की संख्या 23 है। सिमिलरली कॉलेज ऑफ fishery जो कि किशनगंज में है उसमें 15 प्रोफेसर्स हैं, एसोसिएट प्रोफेसर 27 है और असिस्टेंट प्रोफेसर 42 हैं। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और हम लोग देखते हैं अब इसमें DAIRY TECHNOLOGY से related, that is Sanjay Gandhi institute of dairy technology जो है इसमें इससे रिलेटेड जो भी कोर्स डिटेल है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो DAIRY TECHNOLOGY में जो यहाँ पे पढ़ाई होगी उसके एडमिशन रूल्स क्या हैं। अगर आप बीटेक DAIRY TECHNOLOGY में एडमिशन लेना चाहते हैं जो कि 4 ईयर का कोर्स है Sanjay Gandhi institute of dairy technology में, तो इसमें एडमिशन के लिए सबसे पहले क्या है, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका इंटरमीडिएट इन साइंस होना चाहिए, that is 10+2 in science आपका होना चाहिए, और सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, ये तीन कॉम्बिनेशन होना चाहिए, दैट इज पीसीएम या physics, chemistry, mathematics and biology PCMB. तो ये दो कॉम्बिनेशन अगर आपके पास है 10+12 में, या आप पीसीएम स्ट्रीम से हो, दैट इज अगर 10+2 में आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स किया हो मेजर सब्जेक्ट में, या आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और बायोलॉजी, तो भी आप इसमें एलिजिबल है एडमिशन के लिए। और पोस्ट ग्रेजुएट COURSES में that is MTech in dairy technology दो, जो कि 2 इयर्स का कोर्स है, उसमें एडमिशन के लिए आपका क्या क्राइटेरिया है, स्टूडेंट्स को 60% मार्क्स मिनिमम उसमें होने चाहिए, या हम कहें कि अगर 10 के स्केल में सीजीपीए देखा जाए तो कम से कम उसके 6 सीजीपीए होने चाहिए। और शेड्यूल कास्ट और schedule tribe that is S C S T के केस में अगर 55% मार्क्स भी अगर होता है या 5.5 सीजीपीए भी होता है तो आप एलिजिबल हैं एमटेक में एडमिशन के लिए। चलिए अब हम देखते हैं कि इस DAIRY TECHNOLOGY के COURSES में एडमिशन कैपेसिटी कितना है। देखिए इसके अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में कितने सीट्स हैं, 30 सीट्स हैं, और सीट्स जो होंगे वो, अ, बीसीसी एग्जाम के द्वारा फिल किए जाएंगे, जो कि बिहार गवर्नमेंट लेता है एग्जाम, हर साल आपका लेता है बिहार गवर्नमेंट। तो इसी एग्जाम के थ्रू, इसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू ये तीसों के तीसों सीट फिल किए जाएंगे। अब पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में दैट इज एमटेक प्रोग्राम में कितने सीट्स हैं, डेयरी माइक्रोबायोलॉजी में आपके 2 सीट्स हैं, डेयरी केमिस्ट्री में 2 सीट्स हैं, DAIRY TECHNOLOGY में 3 सीट्स हैं, दैट इज टोटल आपके 7 सीट्स हैं। अब हम लोग देखेंगे इसके FEE STRUCTURE। FEE STRUCTURE आप देख सकते हैं आपका दिया हुआ है, बीटेक और एमटेक दोनों का FEE STRUCTURE यहाँ पे दिया हुआ है।
टोटल आपका FEE STRUCTURE है आपका फर्स्ट सेमेस्टर के लिए दिया हुआ है, बीटेक और एमटेक का जो यहाँ पे फ़ी दिया हुआ है ये फर्स्ट सेमेस्टर के लिए दिया हुआ है। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पे टोटल फ़ी कितना है। टोटल फ़ी आपका 21,900 है बीटेक COURSES के लिए, दैट इज बैचलर COURSES के लिए, और 1900 650 रुपीज़ है मास्टर्स COURSES के लिए, दैट इज एमटेक COURSES के लिए। और यहाँ पे पूरी डिटेल्ड FEE STRUCTURE दी हुई है कि आपका यूनिवर्सिटी एडमिशन फ़ी कितना है, रजिस्ट्रेशन फ़ी कितना है, ट्यूशन फ़ी कितना है, एंड और भी रिलेटेड जो भी फ़ी है पूरी डिटेल्ड फ़ी आपका दिया हुआ है बीटेक में और एमटेक दोनों में, आप यहाँ पे देख सकते हैं। हमने सिर्फ टोटल फ़ी यहाँ पे आपको बता दिया कि बीटेक में दैट इज बैचलर में 21,900 लगेगा फर्स्ट सेमेस्टर में, और 19,650 रुपीज़ एमटेक COURSES में, दैट इज मास्टर्स COURSES में। अब हम लोग देखेंगे DAIRY TECHNOLOGY से रिलेटेड तो अब बातें हो गई। अब हम लोग देखेंगे veterinary sciences. Veterinary science and animalhusbandary में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसमें क्या एलिजिबिलिटी है एडमिशन लेने के लिए। अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए आपका क्या होगा एलिजिबिलिटी। सबसे पहले आपके मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए 10+2, जो और सब किस सब कौन कौन से सब्जेक्ट होने चाहिए, physics, chemistry, biology and English, और क्या होना चाहिए, हाँ बस उतना ही है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी एंड इंग्लिश। कहने का मतलब है वेटनरी साइंस और animalhusbandary में पीसीएम वाले बच्चे नहीं ले सकते हैं एडमिशन, दैट इज जो मैथ के कैटेगरी में है। और पोस्ट ग्रेजुएट में एडमिशन लेने के लिए आप देख सकते हैं मिनिमम 60% मार्क्स चाहिए आपके बैचलर डिग्री में, दैट इज हाँ बैचलर डिग्री में, और 6 CGPA होने चाहिए। और एस सी एस टी के लिए क्या होना चाहिए आपका 55% मार्क्स होना चाहिए या 5.5 CGPA होना चाहिए। पीएचडी प्रोग्राम एडमिशन के लिए क्या होना चाहिए, आपको कम से कम 70% मार्क्स होना चाहिए या आपके CGPA on the scale of 10 7 CGPA होना चाहिए मास्टर प्रोग्राम में आपके। और एस सी एस टी के लिए थोड़ा सा रिलैक्सेशन है, जैसे कि हम देख सकते हैं, देखते हैं कि हर जगह एस सी एस टी के लिए रिलैक्सेशन होता है, तो इसमें भी रिलैक्सेशन है। 65% मार्क्स उनके मास्टर्स प्रोग्राम में होने चाहिए या 6.5 CGPA होने चाहिए 10 के स्केल पे पीएचडी में एडमिशन लेने के लिए। तो हम लोग इतना कुछ देख लिए एलिजिबिलिटी एडमिशन में एडमिशन लेने के लिए वेरियस COURSES में। अब हम लोग देखेंगे कि admission capacity that is seats कितने हैं। यहाँ पे देखिए आपके total number of seats under graduate programme में 60 है और आपका 85% सीट्स रिजर्व है बीसीसी कैंडिडेट के लिए, दैट इज बिहार के बच्चों के लिए। बिहार स्टेट से जो बच्चे बिलोंग करते हैं, जो स्टूडेंट बिलोंग करते हैं, उनके लिए 85% सीट्स रिजर्व है, जो कि फिल किए जाएंगे बीसीसी एग्जाम के द्वारा, जो कि बिहार गवर्नमेंट लेती है। तो 85% सीट्स कहने का मतलब क्या हुआ, 51 सीट्स, टोटल सीट्स 60 है और 85% सीट रिजर्व है, तो 51 सीट्स सिर्फ और सिर्फ बिहार के बच्चों को इस सीट्स पे एडमिशन मिलेगा। और ओनली फिफ्टी परसेंट सीट जो है वो ऑल इंडिया कोटा से फिलअप किए जाएंगे, जो कि डिसाइड किया जाएगा वेटनरी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा। दैट इज नाइन सीट्स जो है वो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू भरे जाएंगे और 51 सीट्स रिजर्व होगा बिहार के बच्चों के लिए। अब पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में हम देख सकते हैं कितने सीट्स अवेलेबल हैं। लाइव स्टॉक प्रोडक्शन मैनेजमेंट में तीन सीट्स अवेलेबल हैं, वेटनरी सर्जरी एंड रेडियोलॉजी में चार सीट्स हैं, वेटनरी फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी में फाइव सीट्स हैं। सिमिलरली आप नीचे देख सकते हैं अलग अलग कोर्सेज हैं और उनमें कितने सीट्स अवेलेबल है यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं वेटनरी फिजियोलॉजी वन सीट्स हैं। सिमिलरली यहाँ पे एनिमल न्यूट्रिशन में पाँच सीट्स हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं टोटल फिफ्टी सीट्स हैं। कौन से प्रोग्राम में? पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में, दैट इज एमटेक या एमएससी प्रोग्राम में। अब हम लोग देखेंगे FEE STRUCTURE, इस वेटनरी साइंसेज के जो भी पढ़ाई है इसका, उसमें FEE STRUCTURE हम देखेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका फ़ी दिया हुआ है। अगर आप B V S C and H courses में एडमिशन लेंगे तो एनुअल सिस्टम में यहाँ पे फ़ी दिया हुआ है इस कोर्सेज के लिए। तो अगर आप एडमिशन लेंगे B V S C and H courses में तो आपका total annual fee that is per year fee कितना है, twenty nine twenty nine thousand one hundred. और पूरी डिटेल्ड फी यहाँ पे दी हुई है कि ये twenty nine thousand one hundred कितने कितने फ़ी को मिलाकर लिया गया है, आपका यूनिवर्सिटी फ़ी कितना है, रजिस्ट्रेशन फ़ी कितना है, ट्यूशन फ़ी, और ये सारे फ़ी यहाँ पे दिए गए हैं। ये सारे फ़ी का टोटल सम करने के बाद आपका total annual fee that is per year fee twenty nine twenty nine thousand one hundred है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं BTech in dairy technology, BTech in dairy technology में semester system semester system wise fee दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। तो DAIRY TECHNOLOGY में एडमिशन लेने के लिए आपका पर सेमेस्टर फी जो होगा, एक सेमेस्टर की फी twenty nine thousand nine hundred है, बल्कि वहीं twenty nine thousand one hundred है। अगर आप बी वी एस सी या एंड एच कोर्स में एडमिशन लेंगे तो ये वन ईयर का फी है इतना, लेकिन वहीं DAIRY TECHNOLOGY में फ़ी थोड़ा ज़्यादा है, पर सेमेस्टर फी उसका इतना है ट्वेंटी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, लेकिन वहीं twenty nine thousand one hundred fee annual fee है जो कि B V S C and H courses के लिए। सिमिलरली हम देखेंगे B F S C courses के लिए फ़ी, इसके भी सेमेस्टर सिस्टम में फ़ी दिया हुआ है twenty one thousand nine hundred nine hundred, ये भी सेमेस्टर वाइज फ़ी है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि DAIRY TECHNOLOGY की फ़ी और बी एफ एस सी जो फ़ी है इसकी फ़ी है सेमेस्टर वाइज फ़ी है twenty nine twenty one thousand nine hundred दोनों में है, जो कि रिलेटिवली क्या है, हायर है देन किस कोर्सेज से, B V S C and H courses से। सिमिलरली हम PG program that is masters program का फ़ी यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप एम बी एस सी कोर्सेज में एडमिशन लेते हैं तो सेमेस्टर वाइज फी आपका दिया हुआ है उन्नीस हज़ार छः सौ पचास, पर सेमेस्टर फी आपका इतना है। सिमिलरली एम टेक अगर DAIRY TECHNOLOGY में आप लेना चाहते हैं तो यह भी सेमेस्टर वाइज फी है उन्नीस हज़ार छः सौ पचास। सिमिलरली अगर आप M F S C M F S C semester system में फी है भी उन्नीस हज़ार छः सौ पचास।
तो PG program that is masters program में आपका सेमेस्टर वाइज फी कितना है, उन्नीस हज़ार छः सौ पचास सभी COURSES में। और पीएचडी COURSES में आपका सेमेस्टर वाइज फी कितना है, पर सेमेस्टर का इक्कीस हज़ार एक सौ पचास रुपया। सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सेमेस्टर वाइज फी था। अब यहाँ पे है second, second year onwards for annual system. Similarly यहाँ पे सेकेंड ईयर और उससे आगे के जो भी कोर्स आगे के फी आपके यहाँ पे दिए हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब हम लोग देखेंगे fishery साइंसेज से रिलेटेड कॉलेज, fishery साइंसेज से रिलेटेड information, that is इस BIHAR ANIMAL SCIENCES UNIVERSITY के अंदर जो कॉलेज ऑफ fishery है, कॉलेज ऑफ fishery वाला जो डिपार्टमेंट है उसमें एडमिशन्स के रूल क्या हैं। Admissions takes place purely on the basis of competitive exam, हाँ वो तो बात सही है। 85% सीट्स जो होंगे वो रिजर्व है बिहार स्टेट के बच्चों के लिए, जो कि बीसीएसई एग्जाम के थ्रू लिया जाएगा, जो बिहार गवर्नमेंट लेती है हर साल। और रेस्ट जो सीट हो गया 15% सीट्स, that is बाकी बचे 6 सीट्स जो कि 50% में आ जाएंगे, वो भरे जाएंगे किसके द्वारा, आईसीएआर के एग्जाम के द्वारा, जो कि ऑल इंडिया लेवल पे एग्जाम होता है आईसीएआर के द्वारा, Indian Council of Agriculture and Research, जो कि न्यू दिल्ली में है। अब देखेंगे कि एडमिशन कैपेसिटी क्या है। अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में देखिए आप सीट्स जो होंगे इसके बीसीईसी एग्जाम के द्वारा फिल किए जाएंगे 40 सीट्स, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे FEE STRUCTURE. FEE STRUCTURE आपका दिया हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए जनरल कैंडिडेट या ओबीसी कैंडिडेट के लिए इक्कीस हज़ार नौ सौ रुपये, that is twenty one thousand nine hundred, और सेकेंड सेमेस्टर के लिए seven thousand two hundred. Similarly EBC category वालों के लिए, एक्सट्रीमली बैकवर्ड कैटेगरी के लिए उन्नीस हज़ार चार सौ रुपये दिया हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए और चार हज़ार सात सौ रुपये दिया है सेकेंड सेमेस्टर के लिए। S C S T category के लिए फर्स्ट सेमेस्टर का फी अठारह हज़ार चार सौ और सेकेंड सेमेस्टर के लिए तीन हज़ार सात सौ। सिमिलरली हम देख सकते हैं ये जो आपका ऊपर फी दिया हुआ है उसका पूरा डिटेल्ड FEE STRUCTURE आपका दिया हुआ है कि आखिर ये जो FEE STRUCTURE है इक्कीस हज़ार नौ सौ या सात हज़ार दो सौ या ये सब, ये सब ये किन किन FEE STRUCTURE को मिल के बना है। जैसे यूनिवर्सिटी फी उसमें इंक्लूड हो जाएगा, registration fee, tuition fee, hostel fee, examination fee, ये सारा फी आपका डिटेल में पूरा दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम देखे हैं जैसे फर्स्ट और सेकेंड सेमेस्टर का फी यहाँ पे दिया हुआ है और सेकेंड सेमेस्टर से लेके एट्थ सेमेस्टर तक का फी आपका वैरी कर सकता है कितना से कितना के बीच, सात हज़ार दो सौ रुपये से उन्नीस हज़ार छः सौ पचास के बीच, that is seven thousand two hundred to nineteen thousand six hundred fifty. तो अब हम लोग देखेंगे PLACEMENT के बारे में। PLACEMENT रिपोर्ट यहाँ पे दिया हुआ है, BIHAR ANIMAL SCIENCES UNIVERSITY Patna organise campus interview for the final year students. ये 18 से 19 का बैच जो है, 2018 से 19 का बैच का PLACEMENT एक्टिविटी दिया हुआ है, जो कि आपका MVSc and BVSc and H programme जो कि BIHAR VETERINARY COLLEGE Patna में 2018 से 19 के सेशन में हुआ था, जो कि Bihar State Milk Cooperative Federation ने इंटरव्यू लिया था 12 मार्च को।
और 42 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे, जिसमें कि 17 स्टूडेंट्स सिलेक्ट हुए थे as a post of veterinary professionals. Similarly COMFED ने भी इंटरव्यू लिया था 20 जुलाई 2019 में Sanjay Gandhi institute of dairy technology, dairy technology वाले कॉलेज में ये एडमिशन हुआ था, इंटरव्यू हुआ था बीटेक प्रोग्राम के लिए और एमटेक प्रोग्राम के लिए, जिसमें टोटल 13 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए for the post of technical officers. और यहाँ पे डिटेल पूरा दिया हुआ है कि कितने बच्चे अपीयर हुए थे 2018 से 19 के बैच में। BIHAR VETERINARY COLLEGE से टोटल स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे PLACEMENT में 42, टोटल स्टूडेंट जो सिलेक्ट हुए थे या कहें कि प्लेस्ड हुए थे 17। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि परसेंटेज वाइज दिया हुआ है कि कितना PLACEMENT हुआ था, 40.48% हुआ था PLACEMENT. और Sanjay Gandhi institute of dairy technology में आपका 13 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे प्लेसमेंट्स के लिए, और वहाँ पे डेटा नहीं दिया हुआ है अभी कि कितने स्टूडेंट प्लेस्ड हुए हैं। सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हैं BIHAR VETERINARY COLLEGE में टोटल 20 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे PLACEMENT ड्राइव में और 9 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए थे। Similarly Sanjay Gandhi institute of dairy technology में आपका 11 बच्चे अपीयर हुए थे, 11 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे PLACEMENT में और 4 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए थे। तो ये डेटा किस ईयर का है आपका 29, 29 सेम बैच, हाँ हाँ 2018 से 19 बैच का ही है। तो हम लोगों ने ये BIHAR ANIMAL SCIENCES UNIVERSITY से रिलेटेड पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन देख लिया। इसमें कौन-कौन से COURSES हैं, क्या स्ट्रेंथ है स्टूडेंट की, कौन-कौन से इस यूनिवर्सिटी के अंदर कौन-कौन से कॉलेज आते हैं, क्योंकि टोटल 3 कॉलेज थे, इनमें FEE STRUCTURE क्या है, अलग-अलग इनके कॉलेजेज में इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो भी तीनों कॉलेजेज हैं उनमें अलग-अलग COURSES में एडमिशन के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, PLACEMENT क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, इससे रिलेटेड हम लोग सारे इन्फॉर्मेशन अभी देख लिए हैं। तो तब तक के लिए थैंक यू, तब तक के लिए थैंक यू। आगे इसी वीडियो सीरीज में हम AGRICULTURE ENGINEERING वीडियो सीरीज में हम और भी वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।